ओम विश्वानि देव सवितर दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्नयासुव। मैं महर्षि दयानंद सरस्वती के 190वें जन्म दिवस के उपलक्ष्य में पूज्यपाद स्वामी और हमारे आचार्य, हमारी कुल परंपरा के महर्षि दयानंद सरस्वती के चरणों में अपना नमन प्रस्तुत कर रहा हूं और उस परंपरा को बिल्कुल नहीं भूल रहा हूं जिस परंपरा की वजह से मैं आज यहां खड़ा हूं। मेरे पिताजी पूज्यपाद डॉक्टर सुदर्शन देव जी आचार्य, ये बड़ा बेमानी होगा यदि मैं उस परंपरा को नमन न करूं जिसने हमें इस इतना समर्थ बनाया कि मैं इस मंच पर आकर के खड़ा हो सकूं। आदरणीय डॉक्टर श्री धर्मपाल जी आर्य, इनके प्रातःस्मरणीय, पूजनीय, वंदनीय पिताजी महाशय दीपचंद जी आर्य, जिनके यहां पर रहकर के मेरे पिताजी ने वेदों का भाष्य किया, बहुत उत्थान हमारे परिवार को यहां से मिला। ऐसी परंपरा के चरणों में मैं अपना नमन प्रस्तुत करता हूं। आर्य साहित्य प्रचार ट्रस्ट अपने आप में एक बहुत बढ़िया काम कर रहा है। जिस विश्वविद्यालय में मैं काम कर रहा हूं, मेरे वहां के बच्चे जब विश्व पुस्तक मेले में जाते हैं, आप जानते हैं कि जवाहरलाल नेहरू एक दूसरे तरीके का विश्वविद्यालय है, और बड़े हाथों बिल्कुल उत्साह के साथ कूदते हुए आते हैं और कहते हैं कि गुरुजी आर्य साहित्य प्रचार ट्रस्ट की वहां पर एक बड़ी स्टॉल लगी हुई थी और वहां पर निशुल्क जो है सत्यार्थ प्रकाश बांटे जा रहे थे, हमारे को सत्यार्थ प्रकाश में शोध करना है इसलिए लेकर आए हैं। धन्यवाद। ऐसी परंपरा के, ऐसी परंपरा के चरणों में अभिनंदन वंदन करता हूं। मुझे शाहजी बात समझ में नहीं आ रही मैं कहां से शुरू करूं, लेकिन फिर भी अपनी बात को प्रारंभ कर रहा हूं। नारद जी ने जब घूम रहे थे तो महर्षि वाल्मीकि ने पूछा कि नारद जी, आप तो सारे देश देशांतर में, लोक लोकांतर में घूमते हैं, मैं किसी चरित्र के बारे में लिखना चाहता हूं और वो ऐसा चरित्र जो देश की रक्षा में लगा हुआ हो, जो बहुत बड़ा योद्धा हो, बहुत बड़ा दानवीर हो, वेद को जानने वाला हो, ब्रह्मचारियों की सेवा करने वाला हो, आर्यों का रक्षक हो, शूरवीर हो, माता पिता गुरु आचार्य इन सभी का सारे का भक्त हो, ब्रह्मचारियों की सेवा में भी तत्पर रहने वाला हो।
महर्षि नारद ने कहा कि भगवान ऐसा है कि देखो ये तो बड़ी सामान्य सी बात है, महर्षि वाल्मीकि ये सारे के सारे गुण तो आपको श्री रामचंद्र जी महाराज में है, वो आप उनके बारे में लिख सकते हैं। पूरा रामायण महर्षि वाल्मीकि ने लिख दिया। आधुनिक समय में मैंने कहा कि मैं भी एक बहुत सारे गुण ऐसे, जितने सारे गुण वहां गिनवाए हैं वो सारे के सारे गुण मैं किसी एक व्यक्ति में देखना चाहता हूं। मैंने शाजी पूछा, ब्रह्मचारियों से पूछा, मैंने भिक्षुकों से पूछा, मैंने अनाथ आश्रमों में पूछा, मैंने गुरुकुलों में जाकर के पूछा, मैंने विद्यालयों में जाकर के पूछा, सरकारी अस्पतालों में जाकर के पूछा और बहुत सारी जगह पर जाकर के मैं पूछा, गलियों में मैं घूमता रहा। सारे के सारे मिलकर के एक ही स्वर में कहने लगे कि ये सारे के सारे गुण देखने हैं तो श्री धर्मपाल जी आर्य में हैं। ऐसी परंपरा को अपने बीच में पाकर के हृदय से गौरवान्वित हूं। मेरे चाचा कहूं या गुरु कहूं मुझे समझ में नहीं आता, जिनकी गोदी में पल के बढ़ के इतना बड़ा हुआ हूं, श्री राज सिंह जी आर्य हमारे बीच में बैठे हैं, आपके चरणों में भी मैं प्रणाम प्रस्तुत करता हूं। अपनी विनय की आभा से सबको विनीत करने वाले मेरे बड़े भाई श्री विनय आर्य जी, जिनका बार बार आदेश हमें मिलता रहता है, आपको भी मैं प्रणाम करता हूं। मेरे बड़े भाई गुरुकल्प डॉक्टर धर्मेंद्र जी शास्त्री जो बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, पूज्यपाद स्वामी धर्मेश्वरानंद जी महाराज जो हमारी सीधी परंपरा के साथ जुड़े हैं, ये अपनी परंपरा का बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। बंधुओं, मैं कुछ चीजें अपने स्वामी दयानंद जी के बारे में और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में समसामयिक ढंग से प्रस्तुत करना चाहता हूं कि महर्षि स्वामी दयानंद सरस्वती ने जब Arya Samaj की संस्थापना की थी तो उसमें पहला नियम रखा था कि सब सत्य विद्या और जो पदार्थ विद्या से जाने जाते हैं उन सबका आदिमूल परमेश्वर है। एक सबसे पहला यही सिद्धांत क्यों स्वामी जी महाराज ने रखा, यह मैं बहुत बार चिंतन करता रहा और एक अंदर से बात निकल करके आई कि सबसे बड़ी भ्रांति पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में जो फैली हुई है वो ईश्वर के नाम को लेकर के है। महाभारत के युद्ध के बाद वेद के पठन और पाठन की परंपरा बहुत जाकर के क्षीण हो गई और वेद के देवताओं को सरल तरीके से लिखने का काम कुछ दूसरे लोगों ने अपने हाथ में ले लिया। और जहां विष्णु की बात आई तो विष्णु पुराण उन्होंने लिख दिया, शिव की बात आई तो शिव की बात शिव पुराण लिख दिया, और गरुड़ की बात आई तो गरुड़ पुराण उन लोगों ने लिख दिया। वेद का पढ़ना सरल नहीं है, बहुत कठिन है। और वो सरल भाषा में इतने सारे गपोड़े भागवत के नाम से, शिव पुराण के नाम से, गरुड़ पुराण के नाम से ऐसे समाज में प्रचारित और प्रसारित कर दिए गए कि सारी दुनिया को यह लगने लगा कि ये सारे के सारे पुराण यही वेद हैं। और ऐसा बेड़ा गर्क सारे का सारा इन पुराणों ने किया कि जिस पुराण को उठाकर के देखें उसी पुराण में लगता है कि शिव पुराण में शिव सबसे बड़ा है और बाकी सारे के सारे जितने भी देवता हैं वो उसके नौकर और चाकर हैं। गरुड़ पुराण उठा के देखें तो गरुड़ सबसे बड़ा देवता है, बाकी सारे के सारे उसके नौकर और चाकर हैं। जितना विनाश हमारी परंपरा का आस्तिक संप्रदाय के लोगों ने किया, उतना नास्तिकों ने नहीं किया। मैं गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार में रहा हूं और वहां जाकर के शाहजी बहुत बार हर की पैड़ी पर जाकर के देखता था, वहां के पंडों को एक गायत्री मंत्र नहीं आता, बाकी तो बात ही छोड़ दीजिएगा, और पूरी दुनिया को लूटने में और दोहने में लगे हुए हैं। जिस हर की पैड़ी का वर्णन, जिसका महात्म्य बड़े बड़े ऋषि मुनि लोग आज गा रहे हैं, स्वामी जी महाराज तो उसको पूज्यपाद स्वामी महर्षि दयानंद सरस्वती उसको हर की पैड़ी नहीं, उसको हाड की पैड़ी के नाम से लिखते हैं। हड्डियों का विसर्जन वहां होता है और जिसके घर का कूड़ा कबाड़ा जो कुछ भी उसको मिलता है वो सारे का सारा लाकर के उस गंगा में डाल देता है। ऐसा विध्वंस हमारी नदियों के साथ ये आस्तिक संप्रदाय के लोग इस वजह से कर रहे हैं कि उस परमपिता परमात्मा के स्वरूप को ठीक तरीके से उसको समझाया नहीं गया। अंधविश्वास में इसलिए डूब रहे हैं क्योंकि ईश्वर के स्वरूप को ठीक तरीके से समझाया नहीं गया। बार बार जाकर के वहां डूब रहे हैं और अनेक प्रकार के ठग, चोर और लुटेरे वो सारे के सारे वहां पर बैठे हुए हैं और उनको लूट रहे हैं। पिछले दिनों भाई डॉक्टर धर्मेंद्र जी शास्त्री के साथ गुवाहाटी एक बार जाने का मौका मिला। कैसे कैसे शाहजी अंधविश्वास हो रहे हैं। महर्षि दयानंद सरस्वती यदि आज जिंदा होते तो 190 साल के होते, वृद्ध अवस्था में होते और दो लठ तो जरूर पकड़ करके किसी न किसी को मार देते यदि ऐसी अवस्था देखते तो। गुवाहाटी में एक मंदिर है जिसका नाम है कामाख्या मंदिर। उस कामाख्या मंदिर में धर्मेंद्र जी मेरे ख्याल रोज के 100 बकरे तो जरूर कटते हैं, 100 बकरे रोज कट रहे।
हजारों कबूतर वहां कट रहे हैं। ऐसी परंपरा, ऐसा ऐसा विध्वंस दुनिया में हो रहा है। ईश्वर के स्वरूप को लोग समझ नहीं रहे और उसको कामाख्या को देवी मान करके उसको प्रसन्न करने के लिए लगे रहते हैं और हिंसा पर लोग उतारू होते हैं। वेद कहां हिंसा की बात करता है? वेद तो ऋग्वेद सबसे पहले घोषणा करता है, यम यज्ञम अध्वरम विश्वतः परिभूर से सहित देवेशु गच्छति। अरे बिना हिंसा के यज्ञ करो, वही यज्ञ देवताओं को प्राप्त होगा, वही यज्ञ तुम्हारा कल्याण करने वाला होगा। राजंतम अध्वराणाम की बात वेद करता है। हिंसा से रहित यज्ञों का संपादन करें तो सारी बात बने। और देखिए, समाधान भी साथ में प्रस्तुत करूंगा। उज्जैन का भैरव मंदिर, शाहजी वहां शराब चढ़ती, दुनिया पागल हो रखी है उस भैरव जी को शराब पिलाने के लिए, और मंदिर के बाहर पूजा के सामान के साथ शराब की बोतल साथ में मिल रही है और उसकी आकृति और प्रकृति इस तरीके की बना रखी है कि वो थोड़ा सा एक प्लेट में उसको डाल करके देते हैं और वो उसके मुंह को लगाते हैं और नीचे वो खाली है और वो चला जाता है और आदमी समझता है कि भैरव जी ने मेरी शराब स्वीकार की, मेरा बहुत बड़ा कल्याण होगा। ऐसे अंधविश्वास सारी दुनिया में फैल रहे हैं। ये भी उस परमपिता परमात्मा के स्वरूप को ठीक प्रकार से न समझने के कारण उठ रहे हैं। रही बात जगन्नाथपुरी की, केदारनाथ की, और आजकल तो एक और नई बीमारी हमारे समाज में आ गई है, कृपा बरस रही है। क्षमा करेंगे मुझे Arya Samaj के लोग, ऐसे लोगों के ऊपर जनहित याचिका दायर करके इनको अंदर कर देना चाहिए जो इतना भटका रहे हैं, और जहां वहां केवल बैठने के नाम पर दो दो हजार तीन तीन हजार रुपए उन भोली भाली माताओं के, बहनों के और उन भाइयों के ठग लेते हैं। Arya Samaj का एक कर्तव्य बनता है कि ऐसे लोगों को सार्वजनिक रूप से उनका विरोध किया जाए और ऐसे लोगों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका डाली जाए कि ये भोले भोले भाले लोगों को ठगे नहीं, लूटे नहीं। अमरनाथ, केदारनाथ, बद्रीनाथ की तो मैं आपको क्या बात बताऊं साहब, आपने पीछे जो विध्वंस देखा है वो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करने का है। हमारे को देखने की जरूरत नहीं, हमारे को कहीं जाने की जरूरत नहीं है। मेरे परिवार में माता पिता और आचार्य ये तीन देव रहते हैं और उनकी मैं पूजा करता हूं, उनकी उपासना करता हूं और उनके अंदर साक्षात मैं परमपिता परमात्मा का स्वरूप देखता रहता हूं। बनारस में आप चले जाएं, मणिकर्णिका घाट आप देख सकते हैं। वहीं पर उस गंगा के किनारे पर मुर्दे को आधा जला देते हैं, आधा उसको छोड़ देते हैं और उसको गंगा के अंदर जाकर के प्रवाहित कर देते हैं। क्या यही हमारा कर्तव्य है कि हम उसको, इन पवित्र नदियों का हम विध्वंस करते रहें, इनका विनाश करते रहें? और देखिए, इससे ज्यादा भ्रांति क्या होगी कि उज्जैन में विश्व वेद सम्मेलन चल रहा था और अक्षरधाम के एक आचार्य, एक सन्यासी वहां आकर के बैठते हैं। मैं और धर्मेंद्र जी भी उस कार्यक्रम में थे। जहां माताएं सामने बैठी हुई थी, उस सन्यासी ने कहा कि इनके सामने मैं नहीं बैठूंगा, इनको सामने से हटा दीजिए। क्यों? स्वामी जी महाराज, जिससे जन्म ले सकते हो उसके सामने बैठने में इतना डर क्यों लग रहा है? जो माता निर्माता है उसके सामने बैठने में इतना डर क्यों लग रहा है, इतनी भ्रांति क्यों हो रही है? बहुत बड़ा विवाद होता देख स्वामी जी ने अपनी जगह बदल ली, माताओं के सामने से हटकर के दूसरी जगह जाकर के बैठ गए। और वो केवल इसलिए हो पाया क्योंकि वहां पर एक Arya Samaj का बहुत बड़ा विद्वान प्रोफेसर रूप किशोर शास्त्री, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार का कोई व्यक्ति बैठा हुआ था। क्या परंपरा लोगों ने बना रखी है, किस तरीके की परंपरा बना रखी है, कई बार तो दिमाग थम जाता है। मैं जिस विश्वविद्यालय में पढ़ा रहा हूं, रोहतक में महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय है, मैं पूरे Arya Samaj से एक निवेदन करना चाहता हूं। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय की जयंती पर कई बार वहां जाने का मौका मिला और अपनी बात कहने का भी मौका मिला। वहां के रजिस्ट्रार आर्य समाजी हैं, काम भी कर रहे हैं। वहां मैंने निवेदन किया कि क्या इस महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय में कहीं पर महर्षि दयानंद का साहित्य भी पढ़ा रहे हैं? कहा कि नहीं। क्यों नहीं पढ़ा रहे? महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय को सारी दुनिया एमडीयू के नाम से जानती है, महर्षि दयानंद के नाम से क्यों नहीं जानती है? जब हमने बार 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 आग्रह किया तो एमडीयू सब जगह से हटाकर के महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय वहां लिख दिया गया है। एक और बात आपसे कहना चाहता हूं, वहां के संस्कृत विभाग में मैं भी पढ़ा हूं और बड़ी शर्म के साथ कहता हूं कि वहां महर्षि दयानंद साहित्य, महर्षि दयानंद सरस्वती का भाष्य नहीं पढ़ाया जाता, वहां सायण का भाष्य पढ़ाया जाता है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र, वहां भी सायण का भाष्य पढ़ाया जाता है और पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ में भी सायण का भाष्य पढ़ाया जाता है। और भी लगभग सारे जितने विश्वविद्यालय भारत में हैं वहां एमए स्तर पर सायण का, उवट का और महीधर का भाष्य पढ़ाया जाता है। उपस्थित बंधुओं, मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूं कि मैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में महर्षि दयानंद सरस्वती का भाष्य पढ़ाता हूं। आप मेरे विश्वविद्यालय में आकर के देखें और बोर्ड पर लिखा हुआ देखें कि पाठ्यक्रम में महर्षि दयानंद सरस्वती की ऋग्वेद आदि भाष्य भूमिका, ये मैं पढ़ा रहा हूं वहां।
शाहजी, जब मैं उनको बताता हूं कि आचार्य सायण अग्नि का अर्थ लिखते हैं फायर, अग्नि, भौतिक अग्नि, मैक्समूलर लिखते हैं फायर, महर्षि दयानंद सरस्वती चौसठ अर्थ लिखते हैं। कहीं संन्यासी, कहीं आचार्य, कहीं उपदेशक, कहीं विद्वान, कहीं अतिथि, कभी अभ्यागत, कभी माता, कभी पिता, कभी आचार्य, कहीं दंपत्ति। और जब विद्यार्थी वहां से उठ करके जाते हैं तो ऋषि दयानंद की जय बोलते हुए जाते हैं। पिछले दिनों तीन दिन पहले धर्मेंद्र जी का मेरे यहां आगमन हुआ। मेरी क्लास चल रही थी और मैं, मेरे बच्चों ने मेरे से आकर के निवेदन किया कि गुरुजी ये वेद पाठ सिखाएं थोड़ा सा, वेद के मंत्रों का पाठ कैसे किया जाता है। मुझे डर लग रहा था कि ये कभी कोई एक नया विवाद न खड़ा हो जाए। सब बच्चों ने मुझे लिख करके दिया और मैंने वहां वेद पाठ कराना शुरू किया। धर्मेंद्र जी को मैंने कहा कि एक बार जरा आप देख ले वेद पाठ हो कैसा रहा है। धर्मेंद्र जी का कहना था कि दूर से ऐसा लग रहा था कि जेएनयू में नहीं, मैं किसी प्राचीन परंपरा के गुरुकुल में आया हुआ हूं। व्यक्तिगत रूप से जिस ऋषि का ऋण हमारे परिवार पर है, उसका ऋण उतारने का मौका परमपिता परमात्मा ने दिया है। और सबसे बड़ा आशीर्वाद मैं बड़े खुले मन से कहता हूं कि हमारे केंद्र की अध्यक्ष महोदया प्रातः स्मरणीय पूजनीय प्रोफेसर शशि प्रभा Kumar जी का आशीर्वाद हमारे साथ बहुत बड़ा है, जो 24 घंटे ढाल बनकर के हमारे साथ खड़ी रहती हैं कि भाई तुम काम करो, हम तुम्हारे साथ हैं बेटा, तुम काम करो। और इससे बड़ा हो क्या सकता है कि ऋषि दयानंद का काम यहां हो रहा है, वेद का जो सही स्वरूप है वो यहां बताया जा रहा है। उसी की संस्थापना के लिए महर्षि दयानंद सरस्वती ने Arya Samaj की स्थापना की थी। हमारा एक बहुत बड़ा कर्तव्य बनता है। एक और निवेदन मैं जो आपके चरणों में रखना चाहता हूं, केवल आपके मंच से बात जाएगी तो आदरणीय धर्मपाल जी से और इन सभी पदाधिकारियों से, राज, राज सिंह जी से, जितने भी यहां लोग बैठे हुए हैं, मैं एक निवेदन और करना चाहता हूं। शाहजी, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक में और पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में, दोनों में दयानंद चेयर है, लेकिन पिछले 30 साल से कोई आदमी उस पर काम नहीं कर रहा है। 30 साल से खाली चेयर पड़ी है, लेकिन उस पर कोई, कोई आदमी काम नहीं कर रहा है। Arya Samaj का कर्तव्य है कि इसके लिए खड़ा होकर के काम किया जाए। काम होगा कहां से Arya Samaj का? हमारी चेयर खाली पड़ी है। कबीर चेयर को खाली रख के देखो, वाल्मीकि चेयर को एक दिन खाली रख के देखो, अंबेडकर चेयर को एक दिन खाली रख के देखो, सारे के सारे संगठन जाकर के खड़े हो जाते हैं, जिंदाबाद मुर्दाबाद करने लग जाते हैं। 30 साल से खाली पड़ी है, कोई बोल नहीं रहा है। बार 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 निवेदन करने के बाद भी कोई चीज नहीं निकल रही है। तो इस मंच से मेरा निवेदन यह है कि ये दोनों चेयर भरनी चाहिए और आज गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हमारे हाथ में है। शाहजी, एक और बात मैं कह दूं, महाराणा प्रताप अब अकबर के सामने सरेंडर करने के लिए जा रहा था कि पैसे खत्म हो गए। बीच में उनको भामाशाह टकरे और भामाशाह उस समय देलवाड़ा का मंदिर बना रहे थे जिस पर उसको 21 करोड़ रुपया उस समय लगाना था। और भामाशाह कहते हैं कि महाराणा तुम अकबर के सामने, इन मुसलमानों के सामने, यवनों के सामने समर्पण मत करो, जितना पैसा चाहिए मैं तुम्हें देता हूं। गुरुकुल कांगड़ी की जब यह हालत हुई तो भामाशाह बनकर के कल कई करोड़ रुपए का एक बहुत बड़ा भव्य मंदिर बन रहा है। मैं समझता हूं कि एक दृष्टांत के माध्यम से सुना देता हूं शाहजी, समय ज्यादा हो रहा है। मैं समझता हूं कि जब पता लगा कि कर्ण को जीतना है, कर्ण के कवच और कुंडल छीन रहे हैं, उसके बगैर उसको मारना बड़ा मुश्किल है। इंद्र ने ब्राह्मण का वेश बनाकर के उनके सामने गए और कहा कि अंगराज, सुना है आप बहुत बड़े दानवीर हैं, मुझे दान कीजिए। कर्ण ने कहा कि ले लीजिए, हजार हाथी ले ले, घोड़े ले ले, गायें ले ले, जो तेरे को चाहिए, सोना ले ले, चांदी ले ले, जमीन ले ले, जो तेरा मन करे ले ले। ब्राह्मण ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, नहीं, इन सारों को लेकर के मैं क्या करूंगा। तो कर्ण ने गुस्से में आकर क्या कहा कि तो फिर ठीक है, तो मेरा कवच और कुंडल ले ले। उसने कहा कि दे दो। तुरंत उतार करके अपने जीवन की परवाह न करते हुए कर्ण ने दोनों चीजें उतार करके दे दी। सूत ने कहा, जो उनका रथ हाँक रहा था, कि महाराजा कर्ण बहुत बड़ा छल हो गया है। कर्ण ने कहा कि कैसा छल सूत, तुम जानते हो? इंद्र मांगने वाला था और कर्ण देने वाला था। मांगने वाले से देने वाला बहुत बड़ा होता है। एक श्लोक कहा कर्ण ने कि शिक्षा क्षयम गच्छति काल प्रिययात सुबद्ध मूला पादपाः निपतन्ति जलम जलस्थान गतं च शुष्यति हुतम च दत्तम च तथैव तिष्ठति। शिक्षा भी थोड़े समय बाद खत्म हो जाती है शाहजी। जल के बहते हुए धारे भी पता नहीं सरस्वती नदी आज कहीं गई, कोई पता नहीं कहां चली गई, कहां से निकली थी, कहां गई। और ऐसे ऐसे पेड़ जिसको 20 आदमी ऐसे पकड़ करके उठा नहीं सकते थे, ऐसे पेड़ भी उखड़ गए। लेकिन शाहजी एक बात कहता हूं, हुतम च दत्तम च, अपने हाथ से यज्ञ में डाली गई आहुति और अपने हाथ से दिया हुआ दान, ये दो चीजें ऐसी हैं जो जिंदगी में कभी नहीं बदलती।
हो गया। आप जानते हैं कि अंगराज कर्ण दुनिया से चले गए हैं, लेकिन उनका दान आज भी खड़ा है। शाह जी एक बात कहूं कि जननी जने तो भक्त जन या दाता या शूर, जननी जने तो भक्त जन या दाता या शूर, ना तो जननी बांझ रहे क्यों व्यर्थ गवावे नूर। धन्य है वो माता, वो पिता, वो आचार्य जिसके यहां ऐसी संतान का जन्म हुआ कि जिसके यहां दान की धारा यूं रहती है, 24 घंटे चलती रहती है। धन्यवाद उस परमपिता परमात्मा का जिसकी परंपरा में आप जैसे विद्वान और आचार्य लोग हैं। आप जैसे ही विद्वानों से तो ये संसार की सरणी चलती है। आप जैसे कर्णों से, आप जैसे भामाशाहों से सारी की सारी दुनिया बहुत बड़ी उम्मीद लगाए बैठी है। न जाने कौन सा ब्रह्मचारी किस वेद मंत्र का पाठ, किसका तप, किसका पुण्य संसार की अपनी आपके परिवार की किस परंपरा में किस बच्चे को कब जाकर के लगेगा, इसके बारे में कभी कोई कुछ कह नहीं सकता है। इन सारे के सारे चीजों के इस भंवर में हम क्या करें? 5 मिनट और लूंगा, आप बैठ जाइए। इस सारे के सारे इस भंवर में हम क्या करें जब संसार इस तरीके से चल रहा है? जिधर दृष्टिपात करते हैं उधर ही लूटने वाले, ठगने वाले, चोर, लुटेरे, डाकू सब तरीके से दिखाई दे रहे हैं। स्वामी जी महाराज एक अपने एक नियम में कहते हैं कि वेद सब सत्य विद्याओं का पुस्तक है और वेद का पढ़ना, पढ़ाना, सुनना, सुनाना सब आर्यों का परम धर्म है। मैं धन्यवाद करता हूं डॉक्टर धर्मेंद्र शास्त्री जी का कि इन्होंने चारों वेद छपाए और सिर्फ 550 रुपए में आपको मिल रहे हैं। इनका भाष्य भी तुरंत छप रहा है और वो भी आपको फ्री में मिलेगा। 50% छूट कर दी इन्होंने। संस्कृत वाक्य प्रबोध महर्षि दयानंद सरस्वती की पुस्तक 3 भाषाओं में लिखी हुई, हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत। एक ही वाक्य हिंदी में भी, अंग्रेजी में भी और संस्कृत में भी। 1000 वाक्य जिस बाप के बच्चे को तैयार हो जाएंगे, वो स्वामी जी केवल वाक्य नहीं बनाते, उसमें वाक्य के साथ साथ आचार की शिक्षा, व्यवहार की शिक्षा, उठने की शिक्षा, छोटे बड़े के साथ आचरण की शिक्षा, स्वस्थ रहने की शिक्षा, भोजन की शिक्षा और व्यवहार की शिक्षा। केवल स्वामी जी का वो वाक्य प्रबोध संस्कृत जानने के लिए नहीं है, वो आदमी निर्माण करने की भी एक बहुत बड़ी मशीन है। वो छोटी सी किताब केवल 40 या 50 रुपए में मिल रही है, आप अपने परिवार में जरूर लेकर के जाएं। सभी अपने आर्य समाजों में राज सिंह जी कह रहे हैं कि वेद पाठ के लिए एक एक पाठ, एक एक प्रति आप जरूर इस समाज के लिए रखें। मेरा व्यक्तिगत एक मानना है, कुछ चीजें मैं और कहना चाहता हूं कि गुरुकुल कांगड़ी में स्वामी श्रद्धानंद की एक चेयर होनी चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि इस तरीके की व्यवस्था जो फैली हुई है समाज में, विनय जी से मैं अनुरोध कर रहा हूं और पूरा मंच यहां बैठा हुआ है, यदि आप चाहते हैं कि कुछ परिवर्तन हो तो मेरा इन सारे की सारी सभाओं से एक ही निवेदन है कि सारे के सारे अपने आग्रहों को, दुराग्रहों को, पूर्वाग्रहों को सारे के सारे छोड़ करके सारे की सारी Arya Samaj के लोग एक मंच पर आ जाएं। और वेद का जो संदेश है, संगच्छध्वम संवदध्वम संभो मनांसि जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संजाना नाम उपासते। मिलकर के चलो भाई, मिलकर के बोलो। संगठन में बहुत बड़ी ताकत है। महाराजा युधिष्ठिर कहते हैं कि भाई सुनो, वैसे तो कहने को हम पांच और सौ हैं, लेकिन यदि कोई तीसरा आदमी बीच में घुसेगा तो हम एक सौ पांच हैं। ऐसा संगठन हम अपने Arya Samaj का खड़ा करें। क्या इनमें रखा है कि सारे की सारे मानधाता जैसा महीपति चला गया, जिसने यम, लंका में जाकर के पुल बनाया वो भी चले गए, बड़े बड़े राजे महाराजा सारे के सारे चले गए। ये बिल्डिंग, ये जमीन, ये भूमि, ये धन, ये सारे के सारे यहां रह जाएंगे। कुछ करें तो मिलकर के करें। एक और बड़ा निवेदन मेरा, दो धाराएं Arya Samaj के बीच में है, एक डीएवी की है और एक गुरुकुल की है। यदि ये भावना है कि समाज में कुछ काम होना चाहिए, अंधविश्वास और कुरीतियां मिटनी चाहिए, दूसरी संस्थाओं का बिल्कुल छोड़ दीजिए, वो कुछ करेंगे। अपनी डीएवी की संस्थाओं में और अपनी गुरुकुल की संस्थाओं में Arya Samaj का ऐसा साहित्य लगाया जाए, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं डीएवी स्कूल और डीएवी कॉलेज और गुरुकुल परंपरा के जितने गुरुकुल हैं और गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार, यहां से हर साल लाखों विद्यार्थी हमारे निकलेंगे और वो इस अंधविश्वास से बिल्कुल परिचित होंगे। और मैं बड़े दुख के साथ कहता हूं कि मेरे बच्चे डीएवी स्कूल में पढ़ते थे और एक पुस्तक में वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन का एक चैप्टर वहां लगा हुआ था और मेरा बेटा आकर के कहा कि पापा ये मीट खाने से ताकत बनती है। मैंने कहा इधर आ, तेरे को किसने बताया? कि किताब में लिखा हुआ, टीचर ने पढ़ाया। अगले दिन मैं जाकर के स्कूल में पहुंच गया, मेरे बच्चे का नाम स्कूल से कटो। मैं उस धरती का बेटा हूं, मैं उस परंपरा का व्यक्ति हूं जहां पर ये सारे की सारी चीजें नहीं चलती। और मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूं कि रोहतक में शाहजी हमारी तीन दुकानें थी, तीनों खाली रहती थी, क्योंकि जो भी कोई लेने आता था, पिताजी की पहली शर्त थी कि बीड़ी नहीं बेचेगा, सिगरेट नहीं बेचेगा, मांस नहीं बेचेगा, अंडा नहीं बेचेगा, क्योंकि तू बीड़ी बेचेगा और मैं उसका किराया लूंगा तो कहीं ना कहीं बीड़ी मैं भी पी रहा हूं।
ऐसा एक पाठ्यक्रम ये सारे के सारे विद्वान लोग मिलकर के बनाएं, जिसमें ये सारे के सारे संरक्षण की बात हमारे संसार की कर रखी हो, अंधविश्वास को हटाने की बात उसमें कर रखी हो, देशभक्तों का चरित्र हम उनको अपने बच्चों को मिलकर के बढ़ाएं और सारी परंपरा उनको दिखाएं कि ऋषि दयानंद क्या थे। मेरी एक किताब है जिसका कई भाषाओं में अनुवाद हुआ है, दयानंद दृष्टांत मणि का। बहुत छोटी सी किताब है, 101 दृष्टांत स्वामी दयानंद जी महाराज के मैंने उसमें संकलित किए हैं। पहले वेद मंत्र है, उसके बाद उसका थोड़ा सा अर्थ है, फिर दृष्टांत है, फिर दृष्टांत से मिलने वाली शिक्षा है। अब पुस्तक लगभग लगभग खत्म हो चुकी है। मैं निवेदन करता हूं इस मंच से कि उस पुस्तक का प्रकाशन आप करवाएं और जो भी उस पुस्तक का प्रकाशन कराए वही उसका कॉपीराइटर है। मेरे पास उसका कोई कॉपीराइट नहीं है। जो दयानंद का सिपाही है उसको स्वतंत्रता है, उसको छपवा सकता है और उसको बंटवा भी सकता है। अनिवार्य वैदिक शिक्षा की जाए, हम संगठन लेकर के चलें। डीएवी से भी संस्कृत हटा रही, हटाई जा रही है, केवी से भी हटाई जा रही है, नवोदय में तो पहले भी नहीं थी, आज भी नहीं है। सरकारी स्कूलों में भी हालत यह है कि वहां संस्कृत की स्थिति बहुत जाकर के खराब हो रही है। हम मिलकर के परस्पर आपस में काम करें। पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से एक निवेदन और मैं करना चाहता हूं सर। कई बार बड़ा दुख होता है, अपने आदमी सारे बैठे हैं Arya Samaj के, Arya Samaj का असली चेहरा देखना तो Arya Samaj की पत्र पत्रिकाएं पढ़ लीजिए, किसका किसके साथ क्या झगड़ा वो सारे का सारा उसके अंदर निकल करके आ जाता है। मेरा इस पूरे मन से एक निवेदन है कि Arya Samaj की पत्र पत्रिकाओं में केवल वेद से संबंधित जीवन उत्थान के और राष्ट्र उत्थान के, समाज उत्थान के लेखों के सिवाय किसी की काट छांट और इधर उधर की अपनी बात कहनी चाहिए, दूसरी कोई बात होनी नहीं चाहिए। उस पत्र पत्रिका में हम क्या पढ़ रहे हैं, इसका मैं बड़े बड़े विनम्रता के साथ अपनी बात को रख रहा हूं और मैं समझता हूं कि मेरी बात आप जरूर स्वीकार करेंगे। वेद का प्रचार हो, वेद का प्रसार हो, इन्हीं भावनाओं के साथ मैं तो भाई एक छोटा सा सिपाही हूं दयानंद का। मीडिया पर भी इतना प्रचार और दुष्प्रचार एक एक चीज के माध्यम से हो रहा है। कभी कोई कवच बेच रहा है, कहीं कोई कुछ बेच रहा है, कहीं कोई कुछ बेच रहा है। यदि इस बाह्य वातावरण से अपने को बचाना है, बाहर की बहुत गर्म हवा है और इस गर्म हवा से यदि हम अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं, इंटरनेट और मीडिया का युग है, यदि हम इससे बचाना चाहते हैं अपने परिवार को, अपने छोटे छोटे बच्चों को, उनमें संस्कार भरना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं ऋषि दयानंद का साहित्य और ऋषि दयानंद की जो वैदिक पताका, जो सत्य के ग्रहण करने और असत्य के छोड़ने में सर्वदा उद्यत रहना चाहिए, अविद्या का विनाश और विद्या की वृद्धि होनी चाहिए, ये यदि हम करना चाहते हैं तो महर्षि दयानंद का साहित्य पढ़ना पड़ेगा और उस महर्षि के चरणों में अपना समर्पण करना पड़ेगा। आपने मेरी बातों को बहुत प्रेम के साथ, बड़े धैर्य के साथ सुना है। आप सभी को मैं अपना कोटि कोटि प्रणाम प्रस्तुत करते हुए ओम शांति।